शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। लॉकडाउन के चलते अवैध कामों को तेज गति से किया जा रहा है। केरल और बेंगलोर से नागपुर में तकरीबन लाखों रुपयों की सुपारी अवैध तरीके से नागपुर के ट्रांसपोर्ट नगर में आने की खबर मिलते ही नागपुर की क्राइम पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। आगे की जांच की जा रही है।
जब से शहर में लॉकडाउन किया गया है तब से लेकर आज तक कई ऐसे मामले सामने में आ रहे हैं जो अवैध है। शहर के कई पान ठेले पूरी तरह से बंद है। ऐसे में जिन्हें खर्रा खाना है वो कहीं ना कहीं से जुगाड़ जमा रहे हैं। हाल ही में खर्रा बेचने वाले एक दुकानदार भी corona का संक्रमित मरीज पाया गया था, जिसके हाथों से 4 लोगों को खर्रा बेचने की बात सामने आई थी और जिन्होंने खर्रा खाया था उनमें भी corona वायरस के लक्षण पाए गए हैं, जिन्होंने अब सुपारी का खर्रा खाने से तौबा कर रहे हैं। लेकिन सुपारी का व्यापार करने वाले कुछ ऐसे भी व्यापारी हैं जिन्हें शहर के नौजवानों के स्वास्थ्य की तनिक भी चिंता नहीं है। बस उस व्यापारी को तो पैसा कमाने से मतलब है, चाहे फिर सड़ी गंदी सुपारी से बने खर्रा खाकर मर रहे युवकों से उन्हें क्या लेना देना। जी हाँ, आज हम आपको बता रहे हैं वर्धमान नगर के ट्रांसपोर्ट नगर की, जहां पर केरल और बेंगलोर से लाखों रुपए की बड़ी मात्रा में सड़ी सुपारी का जखीरा 2 ट्रक और एक मिनी वाहन में नागपुर के सीमा रोडवेज में लाया है, जहां से इस अवैध सुपारी के हजारों बोरियां का वितरण शहर के अलग अलग क्षेत्रों के छोटे छोटे व्यापारियों को दिया जाना था। लेकिन इसकी भनक लगते ही नागपुर की क्राइम पुलिस अपने दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंची और इस अवैध सुपारी के जखीरे की अब वे जांच कर रही है।
आज आम्ही आपल्या स्टाफसह वर्धमान नगर, ट्रान्सपोर्ट नगर या भागात पेट्रोलिंग करीत असतो. पेट्रोलिंग करीत असताना आम्हाला इन्फॉर्मेशन मिळाली आहे की सीमा रोडवेज या ट्रान्सपोर्टमध्ये बाहेरगाववरून, मेंगलोरवरून केरला इथून 2 ट्रक सुपारी आलेली आहे. ते सडकी सुपारी आहे, बॅन असलेली सुपारी आहे, अशी इन्फॉर्मेशन होती. और वो नागपुर शहर में कई अलग अलग जगह पे खर्रे के यूज़ के लिए सप्लाई होने वाली है. इसलिए हम अपनी टीम के साथ वहाँ पे गए. तो वहाँ पे हमें दिखे कि 2 ट्रक सुपारी आई हुई थी. इंक्वायरी में पाया गया कि वो जो सुपारी वो मैंगलोर से आई हुई थी. ये ऐसे हमने वहाँ पे 2 ट्रक में 363 बोरे सुपारी पकड़े हैं, जिसकी कॉस्ट है 47,91,150 रुपये.
47 लाख।
47,91,150 रुपये, अप्रोक्सीमेट 48 लैक्स का माल है वो। वो सुपारी जो वो सीमा रोडवेज नाम के ट्रांसपोर्ट में आई थी, जिसके ओनर है अनूप नगरिया.
वो सुपारी के अभी हमने जो ट्रक है जब्त किए हैं। फूड डिपार्टमेंट को इसकी हम इंफॉर्मेशन दिए हैं। अभी कल फूड डिपार्टमेंट के जो अधिकारी लोग आएंगे उसमें से वो लोग सैंपल्स लेंगे और अगली कार्रवाई उसके ऊपर में की जाएगी। अभी इसकी इंक्वायरी चालू है, उन्होंने सुपारी कहाँ से लाई थी, कहाँ जाने वाली थी और वो सही में वो प्रतिबंधित सुपारी है क्या, इसके बारे में पूरी हम लोग छानबीन करके बाद में उसके ऊपर उचित कार्रवाई की जाएगी। अभी हमने दोनों सुपारी के ट्रक अपने ताबे में लिए हैं और अगली कार्रवाई हम लोग कर रहे हैं। नहीं, हमें जो मिली है इन्फॉर्मेशन वो दो ट्रक की मिली है, बाकी उसके गोडाउन में और क्या इधर का जो माल होगा उसके बारे में नहीं है। जो बाहर से जो दो ट्रक सुपारी आई थी उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिली है और हमारी जो कार्रवाई चालू है वो दो ट्रक के ऊपर चालू है जो बाहर से सुपारी आई हुई थी।
चंद पैसे कमाने के लालच में व्यापारी भी इस हद तक जाएंगे कि अब उन्हें देश के नौजवानों से कोई लेना देना नहीं है, बस पैसा कमाना यही उनका एकमात्र उद्देश्य है। दर्शकों, इस समय में वर्धमान नगर के ट्रांसपोर्ट एरिया में INBCN की टीम खड़ी है। हम आपको बता दें कि आए दिन सुपारी को लेकर काफ़ी छापामार कार्रवाई होते हुए नजर आ रही है, क्योंकि बाहर के प्रांतों से इस राज्य में बड़े पैमाने पे सुपारी आ रही है। सुपारी आना कोई गलत बात नहीं है, मगर सुपारी के साथ साथ किस किस्म की सुपारी आ रही है जो कि लोगों के लिए एक जानलेवा साबित हो सकती है, कुछ इसी बात को ध्यान में रखते हुए क्राइम ब्रांच की पुलिस भी यहाँ पे पहुंची है। वर्धमान नगर के हम इसी ट्रांसपोर्ट नगर में आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे दो ट्रक, एक एस मॉडल और उधर भी एस मॉडल दिखाई दे रहा है और ये थ्री पहिया का एक वाहन भी दिखाई दे रहा है जिसके अंदर 364 बोरियां एक ट्रक में होती है। इस प्रकार से दो ट्रक और साथ में एक ये छोटा एक मिनी ये भी दिखाई दे रहा है। कुल मिलाकर यहाँ पे बड़े मात्रा में सुपारी का जो जखीरा है वो यहाँ मिला है। अब देखना ये होगा कि FDA किस और कार्रवाई करती है और पुलिस क्या कार्रवाई करती है। अब तक के किन कारणों से यह कामकाज हो रहा है यह अभी पता नहीं चला, इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि भी नहीं हुई। लेकिन एक बात तो तय है कि जहां आग लगी होती है वही धुआं उठता है और किसी इसी प्रकार का काम आज वर्धमान नगर के इस ट्रांसपोर्ट नगर में भी दिखाई दे रहा है। nagpur के ट्रांसपोर्ट नगर से कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN news, Nagpur.